दोस्तों वीडियो में analysis करेंगे TTML के बारे में। कल के दिन क्लोजिंग देखने मिला नाइन्टी सेवन रुपीज़ नाइन्टी नाइन पैसे के पास। तो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हम लोग TTML में फ्यूचर में क्या टारगेट हम लोग को देखने मिल सकता है, स्टॉक का सपोर्ट कहाँ पे, रेजिस्टेंस कहाँ पे। स्टॉक में टारगेट से पहले रेजिस्टेंस और सपोर्ट की बात करते हैं। स्टॉक में नीचे की तरफ सपोर्ट है जो कि स्टॉक को होल्ड करके रखा है, जो कि लेवल है नब्बे रुपये का लेवल, क्योंकि इससे पहले देखेंगे तो स्टॉक बहुत टाइम से साइडवेज रेंज में ट्रेड करते हुए दिख रहा था। लेकिन स्टॉक ने जैसे हम लोग का पहला ब्रेकआउट दिखाया अस्सी रुपये के पास, दूसरा ब्रेकआउट दिखाया नब्बे रुपये के पास। तो जैसे ही स्टॉक नब्बे रुपये के ऊपर निकला, स्टॉक देखेंगे तो एक सौ दस रुपये तक का मूव दिखाया, लेकिन एक सौ दस रुपये के पास से रेजिस्टेंस लेके स्टॉक फिर से थोड़ा सा नीचे की तरफ आते हुए दिख रहा है। और फ्राइडे के दिन स्टॉक ने पाँच परसेंट का ऊपर की तरफ मूव भी दिखाया था, जिससे पता चलता है स्टॉक अभी भी पॉजिटिव है। तो जब तक स्टॉक यहाँ से नब्बे रुपये के ऊपर ट्रेड कर रहा है, स्टॉक में बिल्कुल भी डरने की बात नहीं। किसी को फ्रेश बाइंग करना है TTML में तो क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं, लेकिन नब्बे रुपये के स्टॉक नीचे निकलते स्टॉक हो सकता है अस्सी से लेके इवन सत्तर रुपये तक भी आ सकता है। इसलिए स्टॉप लॉस रहना चाहिए आपका जो कि अराउंड एटी फाइव से लेके करीब नब्बे रुपये के आसपास होना चाहिए। अगर लॉन्ग टर्म के हिसाब से इन्वेस्ट कर रहे हैं तो उनका स्टॉप लॉस होना चाहिए एटी रुपीज़ के पास, शॉर्ट टर्म के हिसाब से कर रहे हैं तो एटी फाइव रुपीज़ के पास। ऊपर जब तक स्टॉक इस लेवल के ऊपर ट्रेड करा कोई भी दिक्कत की बात नहीं है। पहला टारगेट स्टॉक में निकल के आएगा एक सौ दस रुपये के ब्रेकआउट के ऊपर निकलते ही आएगा, जो कि होगा एक सौ तीस से लेकर एक सौ पचास रुपये तक का स्टॉक ट्राई करेगा लेवल टेस्ट करने का। फिर लॉन्ग टर्म के हिसाब से स्टॉक में हम लोग को दो सौ रुपये से ज़्यादा तक का भी टारगेट दिखा सकता है एज पर स्टॉक में प्रीवियस मोमेंटम के हिसाब से, क्योंकि देखेंगे तो बहुत टाइम से स्टॉक हम लोग को साइडवेज रेंज में ट्रेड करते हुए दिख रहा था। स्टॉक ने एक ब्रेकआउट किया, एक ज़बरदस्त मोमेंटम किया। तो जब भी इस रेंज का फिर से हम लोग को एक ब्रेकआउट देखने मिलेगा, स्टॉक फिर से कुछ इस तरीके का मूव ऊपर की तरफ कंटिन्यू करते हुए दिख सकता है TTML. तब तक के लिए इतना इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।